हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। ये है iOS 16.4 का डेवलपर Beta 3। अब इसके बेटा जो है हर हफ्ते आ रहे हैं। ये बेटा वर्जन जो होते हैं, इनका बेटा प्रोफाइल होता है, उनके डिवाइसेस पुश किए जाते हैं। हो सकता है आपके फोन में ये वाला अपडेट देखने आपको ना मिले क्योंकि आप बेटा प्रोफाइल पे नहीं हो। पब्लिक बेटा, डेवलपर बेटा दो टाइप के होते हैं। फिर भी आपको ये वीडियो देखना चाहिए क्योंकि आपको पता रहेगा कि आगे आने वाला जो iOS 16.4 का अपडेट है, जो अभी आप चला रहे हो iOS 16.3.1 अपने फोन पे, मैं भी चला रहा हूँ वही, और ये फोन जो है मैंने बेटा टेस्टिंग रखा हुआ है, तो उसके अंदर आपको क्या कुछ देखने मिलने वाला है और क्या आगे आने वाले अपडेट पे आपको जाना चाहिए, इसमें कुछ मेजर प्रॉब्लम्स है या नहीं। तो टेस्टिंग के लिए बेसिकली होता है, लेकिन इसमें जो नए अपडेट्स आते हैं, नए फीचर्स आते हैं, वो आपके लिए जानना इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए हमेशा इसके जो वीडियोस है वो लेके आते रहते हैं। और यहाँ पे अगर आप जानना चाहते हैं ये केसेस कौन से है, तो ये सबसे बेस्ट केसेस है आईफोन्स के, और इसके ऊपर शायद ही कोई केस जो है आपको देखने मिले आईफोन्स के लिए। और इसके बारे में मैं आगे आपसे जो है बात कर लूंगा वीडियो के अंदर, क्योंकि बहुत लोग को जो है इस बारे में जानकारी चाहिए रहती है कि केस कौन सा आप इस्तेमाल करें। तो ये जो है ऑल टाइम फेवरेट केस है मेरा। मैंने बहुत सारे केसेस इस्तेमाल किया, बैंक्स है और टोटेम है और बहुत सारे केसेस है, लेकिन इसके ऊपर कोई केस मुझे जो है आज तक देखने नहीं मिला। एनीवे, इसके बारे में आगे बात करेंगे। अभी बात करते हैं iOS 16.4 developer Beta 3 के बारे में। तो iOS 16.4 developer Beta 3 का जो Update size आया था मेरे आईफोन 14 प्लस के ऊपर जो चल रहा था बेटा 2 के ऊपर, वो था 656.8 MB का। अगर आप बेटा 1 से या फिर iOS 16.3.1 से इस पर डायरेक्टली जाओगे तो 5 GB के आसपास का आपको अपडेट देखने मिलेगा। और ये अपडेट के अंदर जब आप अपडेट चेक करेंगे तो ये टाइप का आपको यहाँ पे नजर भी आएगा, automatic updates and beta updates generally हमको इस फॉर्मेट में देखने मिलता है। इसके बारे में आगे बताता हूँ What's New के अंदर। अपडेट से पहले यहाँ पे जो iOS version चला था वो 16.4 का बेटा 2 के अंदर सिक्योरिटी रिस्पॉन्स ए वाला था, जिसका वीडियो मैं बना चुका हूँ ऑलरेडी। और यहाँ पे अवेलेबल फ्री स्पेस था अपडेट से पहले का 93.29 GB का, और अपडेट के पहले का जो modem firmware था वो था 1.66.01, और अपडेट के पहले का जो Build number था उसके एंड में आपको ई देखने मिल रहा था। अपडेट के बाद अवेलेबल फ्री स्पेस जो है वो थोड़ा सा बढ़ गया है, इससे आपको कोई फर्क पड़ना नहीं चाहिए, थोड़ा सा फ्लक्चुएट होता है जो सिस्टम स्टोरेज होता है वो। तो यहाँ पे 93.94 GB का आपको अवेलेबल फ्री स्पेस देखने मिल रहा है, थोड़ा सा बढ़ के। और अपडेट के बाद एक नया modem firmware भी देखने मिल रहा है जो कि है 1.67.03। तो आपके नेटवर्क रिलेटेड कोई इश्यूज होंगे तो यहाँ पे एप्पल ने उसको सॉल्व करने की कोशिश की है। अपडेट के बाद का जो Build number है उसके एंड में भी सरप्राइजिंगली ई ही लिखा आपको देखने मिलेगा। तो यहाँ पे ई के बाद जो है इसके पहले के लेटर्स जो है आते जाएंगे, फिर फाइनल वर्जन हमको आएगा रिलीज कैंडिडेट वर्जन मिलने के बाद। तो यहाँ पे ये चीज का आपको ध्यान रखना होता है, इसलिए मैं आपको हमेशा Build number भी बताता हूँ। अब इस वाले अपडेट में क्या कुछ नया है आइए चेकआउट कर लेते हैं। सबसे पहला जो आपको यहाँ पे चीज नई देखने मिलेगी वो है सेटिंग जनरल और सॉफ्टवेयर अपडेट में। अभी जैसे मैंने आपको बताया था इस वाले इमेज के अंदर कि यहाँ पे आपको इस तरीके का जो है सॉफ्टवेयर वर्जन देखने मिलेगा और ऊपर ऑटोमेटिक अपडेट्स और बेटा अपडेट्स का अलग अलग टैब देखने मिलेगा। तो सेम चीज यहाँ पे आपको देखने मिल रही है। अब इसमें कुछ नया भी है वो भी मैं आपको बताता हूँ। ऑटोमेटिक अपडेट्स मतलब अपने जो रेगुलर अपडेट्स होते हैं वो, और इसमें सिक्योरिटी रिस्पॉन्स ऑन ऑफ कर सकते हैं। ये तो है ही आपके फोन में भी चला रहे हैं अगर आप iOS 16.3.1। लेकिन यहाँ पे बेटा अपडेट्स का एक टैब आपको देखने मिलेगा, यहाँ पे इसको आप ऑफ कर सकते हैं। डेवलपर बेटा, पब्लिक बेटा जो आपको इंस्टॉल करना कर सकते हैं डायरेक्ट यहीं से। और यहाँ पे आपकी एप्पल आईडी आपको नजर आएगी, जो कि ये बेटा जो अकाउंट है आपका डेवलपर अकाउंट उससे लिंक्ड रहेगी। अगर आप बेटा पब्लिक वाले से लिंक रखते हो इसको तो यहाँ पे आप वो चीज डाउनलोड कर पाएंगे, लेकिन डेवलपर बेटा नहीं। और अगर डेवलपर बेटा के लिए करते हो तो आप जो है फिर डेवलपर पब्लिक जो आपको करना है वो कर सकते हैं, क्योंकि डेवलपर बेटा जो एप्पल का होता है वो पेड होता है, नाइनटी नाइन डॉलर पर ईयर का इसका सब्सक्रिप्शन फीस होता है और एप्पल ये चार्ज करना चाहता है। बहुत सारे वेबसाइट्स क्या करते हैं, ये जो बेटा प्रोफाइल होता है उसको अपने वेबसाइट पर डालते हैं, यहाँ से पब्लिक डाउनलोड कर लेती है। लेकिन अभी आप वो चीज नहीं कर पाएंगे आगे से। अभी तो फिलहाल वो चीज काम करेगी लेकिन फ्यूचर में काम नहीं करेगी। और आपकी एप्पल आईडी आपके बेटा प्रोफाइल से अगर लिंक्ड होगी तभी आपको ये बेटा अपडेट जो है आपके फोन पे देखने मिल जाएगी। तो एनीवेज फिक्र करने की जरूरत नहीं। अगर आप डेवलपर पे नहीं जाना चाहते और नाइनटी नाइन डॉलर पर ईयर खर्चा नहीं करना चाहते तभी आप पब्लिक बेटा डाउनलोड इंस्टॉल कर सकते हैं। और अभी बेटा वर्जन इतने अट्रैक्टिव नहीं लगते, लेकिन जब iOS 17 आएगा तब हर कोई जो है ये डाउनलोड इंस्टॉल करना चाहेगा, उस टाइम में उनको पब्लिक बेटा जो है वो काफी काम आ जाता है। पिछले अपडेट के अंदर मैंने आपको बताया था कि बुक्स के अंदर अगर आप यहाँ पे टर्न करते हो पेजेस को तो पेज टर्न वाला एनिमेशन आता है। तो यहाँ पे आपको उसका एक पॉपअप भी देखने मिलेगा, जहाँ पे साफ तौर पे लिखा है कि choose a theme page turn animation mode to make each book perfect for you. तो ये फर्स्ट टाइम जब आप इसको ओपन करेंगे, फिर अपडेट डाउनलोड इंस्टॉल करने के बाद तब ये लिखा आ जाएगा। इसको यहाँ से क्लोज कर सकते हैं और बाद में ये वाले टैब से आप इसको जो चाहिए उस हिसाब से आप इसको सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जब आप टर्न करेंगे देखिए ये नॉर्मल है, और उसके बाद अगर आप थीम्स एंड सेटिंग में चले जाते हो और यहाँ पे ये वाला सिलेक्ट करते हो तो इसमें कर्ल का ऑप्शन है, जहाँ पे पेज टर्निंग वाला इफेक्ट आपको देखने मिलेगा, जैसे आप एक्चुअल किसी नोटबुक का पेज या टेक्स्ट बुक का पेज जो है टर्न कर रहे हैं। आपकी एप्पल वॉच पे भी एप्पल जो है वो बेटा अपडेट्स पुश करता है, और अगर आपने अपनी एप्पल वॉच पे बेटा अपडेट इंस्टॉल करके रखा है तो आपका नए वॉच फेसेस वगैरह भी जो है आपकी एप्पल वॉच पे देखने मिल जाएंगे। तो फिलहाल मेरी एप्पल वॉच जो है मेरे दूसरे फोन से लिंक्ड है, जो मेरा प्राइमरी डिवाइस है iOS 16.3.1 पे चल रहा है। मैंने इस पे बेटा वर्जन इंस्टॉल नहीं करके रखा है और बहुत काफी जो है इसका प्रॉब्लम भी होता है। लेकिन एनीवेज अगर आप ये चीज करते हो तो आपको यहाँ पे काफी सारे नए कलर ऑप्शंस भी देखने मिल जाते हैं। और ये प्लस पे टैप करेंगे तो यहाँ पे आपको फॉल 2023 का भी ऑप्शन देखने मिलेगा, जो कि फिलहाल मेरे वॉच ऐप के अंदर आपको देखने नहीं मिल रहा है। तो उसमें कुछ नए कलर्स ऐड हो जाएंगे बस, बाकी वॉच फेसेस वगैरह कुछ खास नए ऐड यहाँ पे एप्पल ने नहीं किया है। सेटिंग्स के अंदर अगर आप चले जाएंगे इमरजेंसी एसओएस के अंदर तो यहाँ पे आपको कॉल क्वाइटली का ऑप्शन देखने मिलता है, जहाँ पे अब यहाँ पे इसके बारे में जो है डिटेल में एप्पल ने बताया भी है कि वार्निंग अलार्म, फ्लैशेस और वॉइस ओवर ऑडियो जो है ये सारे साइलेंट हो जाएंगे। बस होल्ड और रिलीज करना है आपको, या फिर 3 बार जो है ये बटन को प्रेस करना है to make an emergency call. मतलब भाई किसी ने किडनैप कर लिया आपको और उस टाइम पे इमरजेंसी कॉल करो तो ये जो है जोर जोर से चिल्ला चिल्ला के किडनैपर को नहीं बता देना चाहिए, इसलिए कॉल क्वाइटली का भी ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने मिलता है। इसको रख सकते हो, उसका ट्रिपल टैप यहाँ से करेंगे तो आपका जो इमरजेंसी कॉल है वो लग जाएगा और किसी को नोटिफिकेशन नहीं जाएगा, मतलब जो आपके आसपास है कि भाई ये देखो देखो ये इमरजेंसी कॉल कर रहा है, तो ये चीज भी आप कर सकते हो। लेकिन फिलहाल मैं इसको ऑफ ही रख देता हूँ, क्योंकि ये चीज मैं करूंगा तो मुझे तो पता चलना चाहिए कि इमरजेंसी कॉल लग गया, वरना बिना रीजन के भी कभी कभी इमरजेंसी कॉल लग जाता है हमारी गलती से। और उसके बाद जो है सैटेलाइट कनेक्टिविटी के जो ऑप्शन आईफोन 14 सीरीज के अंदर आए हैं वो बहुत सारे कंट्रीज में एप्पल धीरे धीरे रोल आउट कर रहा है। तो I hope कि आपकी जो भी कंट्री है वहां पे भी आपको बहुत जल्दी वो चीज देखने मिले। इसके बाद गाइस टिप्स का जो एप्लीकेशन होता है, जहां पे आपके आईफोन के जो एसेंशियल टिप्स होते हैं, कैसे उसको प्रोटेक्ट करना है और दूसरी सारी चीजें, वो भी एप्लीकेशन का जो इंटरफेस है एप्पल ने यहाँ पे अपडेट किया है, थोड़ा और इंटरैक्टिव बनाया उसको और थोड़ा एस्थेटिकली प्लीजिंग बनाया, ताकि आप जब उसको पढ़े तो आपको ज्यादा अच्छे से समझ में भी आ जाए और ज्यादा अच्छे से आप उसको देख भी पाए, अंडरस्टैंड कर पाए। तो ये भी एक सही चीज है। अगर आपके आईफोन के फोटो एल्बम के अंदर डुप्लीकेट्स जो है काफी सारे है और उसको आपने शेयर्ड लाइब्रेरी के अंदर भी शेयर करके रखा है तो उसको वहां से भी डिलीट करने का ऑप्शन आपको देखने मिल जाएगा। अभी डुप्लीकेट अभी फिलहाल मेरे फोन में है नहीं, लेकिन वरना मैं आपको बताया था, तो वो चीज आप कर सकते हो अगर आप उस फोटो के ओनर हो तो, यानी कि वो फोटो आपने क्लिक किया है और अपनी फैमिली के साथ आपने शेयर किया है लेकिन वो डुप्लीकेट्स है तो आपकी शेयर्ड लाइब्रेरी में से भी आप उसको डिलीट कर पाएंगे। तो ये थी दोस्तों सारी नई चीजें iOS 16.4 developer Beta 3 के अंदर। अब यहाँ पे चेक कर लेते हैं कि इसके अंदर स्टोरेज बग है या नहीं। तो सेटिंग्स में चले जाएंगे, जनरल में चले जाएंगे और यहाँ पे जाएंगे हम आईफोन स्टोरेज में और इसको लोड होने देंगे। देखिए फटाफट लोड हो गया क्योंकि बहुत ही कम स्टोरेज है इसके अंदर। वन ट्वेंटी एट जीबी का अवेलेबल जो स्टोरेज होता है ये आईफोन के अंदर है, जिसमें से ऑक्यूपाइड जो स्टोरेज है वो thirty four point seven GB के आसपास, तो फटाफट लोड हो जाता है, वन टेराबाइट वाले में टाइम लगता है। तो यहाँ पे देखेंगे तो सिस्टम डेटा से फाइव पॉइंट नाइन जीबी ही ऑक्यूपाइड है। तो कोई स्टोरेज बग है नहीं, पंद्रह बीस जीबी भी रहेगा तो भी कोई इशू नहीं है क्योंकि फ्लक्चुएटिंग रहता है, इसमें आपको कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। अब कुछ और बग्स के बारे में भी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक बग है जो कि है फेस टाइम के अंदर। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे अपने फोन के अंदर जो चल रहा है स्टेबल वर्जन पे, तो यहाँ पे आपको माइक्रोफोन का आइकन नजर आएगा, तो ये यहाँ पे जो है नजर नहीं आता है। स्टैंडर्ड पे वॉइस आइसोलेशन किसी पे भी रख के देख लो, यहाँ पे जो है माइक्रोफोन का जो आइकन रहता है वो नजर नहीं आता है। तो हो सकता है ये बग है, हो सकता है एप्पल इसको यहाँ से हटा रहा है। आप दूसरे फोन में चेक कर लेना, यहाँ पे आपको एक माइक का ऑप्शन नजर आएगा ऑरेंज कलर में। बाकी यहाँ पे रिलीज नोट्स एक बार एप्पल के देख लेते हैं, जिससे हमको और ज्यादा जो बग्स है उसका पता चल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वॉच माइग्रेशन फेल वाला प्रॉब्लम अभी भी है, अभी तक सॉल्व नहीं हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे जो है कुछ और इशूज छोटे मोटे आपको देखने मिलेंगे। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं मैटर एक्सेसरीज से रिलेटेड इश्यूज है, आप लोग में से ज्यादा लोग यूज नहीं कर रहे होंगे, लेकिन अगर आप होम हब और होम एप्पल होम किट वगैरह के अंदर है ज्यादा तो इसमें आपको इशू आ सकता है। और यहाँ पे कुछ एपीआई से रिलेटेड बग्स है, तो छोटे मोटे बग्स है, कोई मेजर इतना कोई बड़ा बग जो है आपको इसमें देखने नहीं मिलेगा। तो ये सारी चीजें यहाँ पे है और बहुत सारी एप्पल यहाँ पे फिक्स भी करता चला जा रहा है। अब जनरल परफॉर्मेंस की अगर बात करें तो यहाँ पे मुझे कोई इशू इसमें नहीं आ रहा है, गेम्स भी मैंने खेल के देखा और जो एप्लीकेशन है वो भी क्रैश वगैरह यहाँ पे नहीं हो रहे। बाकी यहाँ पे जो benchmarks है वो देख लेते हैं ताकि हमको एक अंदाजा हो जाए कि यहाँ पे कोई इशू तो नहीं है या परफॉर्मेंस ड्रॉप वगैरह तो नहीं है। तो आज है मार्च एट और फर्स्ट मार्च को जो है पहला अपडेट आया था इसके पहले वाला, तो उस टाइम पे single core multi core score था सीपीयू का one seven four seven four five one four और आज है वन सेवन थ्री एट और फोर फाइव एट नाइन, तो सेम ही है, कोई फर्क इसमें है नहीं। और वहीं पे जीपीयू का स्कोर देखे जो गेमर्स के काफी इंपॉर्टेंट रहता है, तो यहाँ पे twelve thousand five forty one था पिछले अपडेट में स्कोर और आज है ट्वेल्व थाउजेंड सिक्स वन वन, तो यहाँ पे भी कोई फर्क नहीं है, सौ पॉइंट ऊपर नीचे पांच सौ पॉइंट ऊपर नीचे कोई फर्क नहीं पड़ता, जो है जैसा था वैसा ही है। अब यहाँ पे अगला अपडेट जो है बेटा फोर वाला वो आपको कब देखने मिल सकता है, तो नेक्स्ट वीक में जो है आपको वो अपडेट देखने मिलेगा, क्योंकि हर एक वीक में जो है एक नया अपडेट एप्पल पुश कर रहा है। फर्स्ट मार्च को आया था, अभी एट्थ को आया, हो सकता है फिफ्टींथ को जो है अगला अपडेट आपको देखने मिले या फोर्टीन को देखने मिले, तो ये चीज हो सकती है। ट्यूसडे नाइट को जनरली एप्पल पुश करता है, ये अपडेट भी कल रात में आया था, मैं आज आपको वीडियो बना के दिखा रहा हूँ इसके बारे में। और ये मंथ एंड तक आपको iOS 16.4 का फाइनल स्टेबल वर्जन जो है वो देखने मिल सकता है, which is a very good thing. इसके अंदर काफी सारे इश्यूज जो है पिछले वाले अपडेट के सॉल्व होंगे और ना सिर्फ वो, काफी सारे नए फीचर्स भी आपको देखने मिलेंगे इस अपडेट के अंदर। और जो नए फीचर्स है वो पिछले तीन बेटा से, यानी कि आज का, इसके पहले का और उसके पहले के वीडियो से मैं कवर करते आया। ऐसा नहीं कि आज के वीडियो में जो मैंने What's New बताया उतना ही What's New है, काफी कुछ नया है जो कि फुल वर्जन जब इसका आएगा तो आपको फिर से मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। तो ये थी कहानी दोस्तों iOS 16.4 developer Beta 3 की। लेकिन आपको मैंने जैसे बताया था वीडियो के स्टार्टिंग में कि केसेस के बारे में बताऊंगा, तो ये केसेस का रिव्यू मैं कई बार कर चुका हूं पहले भी, और ये इनके लेटेस्ट केसेस है राइनो शील्ड के, और ये बिल्कुल पेड प्रमोशन नहीं है। जितने भी केसेस मैंने किया सबका नाम लेके वो तो स्पीगन है, सब केस है, जो कुछ है, इससे ज्यादा स्ट्रॉन्ग और इससे ज्यादा हाई क्वालिटी केस जो है किसी का नहीं आपको देखने मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं क्लियर केस है और ये फोन जो है मेरा 14 प्लस, इस पे मैं बहुत टाइम से यूज कर रहा हूँ। 14 प्रो मैक्स के लिए उन्होंने मुझे भेजा नहीं था, अभी रिसेंटली मैंने उसको मंगाया, तो इस पे भी जो है अब मैं यही केस इस्तेमाल करूंगा जब तक कि मुझे इससे कोई बेटर केस ना मिले या फिर कोई केस मेरे पास रिव्यू के लिए ना आए। तो ये 14 प्लस पे आप देख सकते हैं बिल्कुल भी इसके अंदर जो है पीलापन कहीं भी नहीं, जबकि टोटेम के केसेस येलो हो गए, सब केस के केसेस येलो हो गए, लेकिन ये केस जो है बैंक्स का भी केस येलो हो गया, लेकिन ये केस बिल्कुल भी येलो अभी तक हुआ नहीं है। तो राइनो शील्ड की बात ही अलग है, क्वालिटी अलग है और प्राइसिंग भी इनका अलग है, सबसे ज्यादा प्राइस इनके केसेस रहते हैं। बाकी डिस्क्रिप्शन में लिंक है और क्योंकि मेरा इनके साथ एक अफिलिएशन है तो एक कोड भी आपको देता हूँ जिससे आपको शायद 10% डिस्काउंट या उससे थोड़ा ज्यादा मिल सकता है। तो पांच सौ रुपए आराम से आपको जो है ऑफ मिल जाएगा और इससे बेटर ड्रॉप प्रोटेक्शन वाला और इससे बेटर क्वालिटी वाला केस आपको शायद ही मार्केट में देखने मिलेगा। तो आपको लेना है तो आप ले सकते हैं, नहीं लेना है तब भी कोई बात नहीं, मर्जी आपकी है, आपकी चॉइस है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद होगा, इसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.